वीडियो शुरू करने से पहले इस वीडियो को पॉज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि आप लोग वीडियो देखने के बाद भूल जाते हैं सब्सक्राइब करना। सो प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को। हेलो फ्रेंड्स, आज एक और बहुत ही ज़बरदस्त स्मॉल कैप की कंपनी लेके आया हूँ फ्रेंड्स। आज की कंपनी की अगर खास बात बताऊँ फ्रेंड्स तो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी देखने को मिल रही है। और इस कंपनी की एक खास बात यह भी है फ्रेंड्स कि अभी इसका प्राइस जो है ना, अगर आप चाहें तो खरीद सकते हैं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा कम हो चुका है इसका प्राइस। 52 वीक लो के अप्रॉक्स में पहुंच चुका है इसका प्राइस अभी। तो आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है फ्रेंड्स इस स्टॉक में पोजीशन बनाने का। और ये मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ फ्रेंड्स, अगर आप इसका फंडामेंटल एनालिसिस पूरी अच्छी तरह से जान लीजिएगा ना फ्रेंड्स, तो आपको समझ में आएगा कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ। चलिए इस वीडियो को पूरा देखते हैं हम लोग। जैसा कि मैंने कहा, ये स्मॉल कैप की कंपनी है फ्रेंड्स। इसका मार्केट कैप अभी 442 करोड़ के अप्रॉक्स में चल रहा है। सबसे पहले हम लोग इस कंपनी के स्ट्रेंथ के बारे में जान लेते हैं फ्रेंड्स। कंपनी पिछले तीन सालों से देखा जाए तो गुड प्रॉफिट ग्रोथ 526.65% पे देते आ रही है फ्रेंड्स। और इसके साथ गुड रेवेन्यू ग्रोथ भी यहाँ पे देखा जाए तो पिछले तीन सालों से 86.51% का दिया है। और कंपनी पिछले तीन सालों से आरओई को भी 63.49% पे मेंटेन करते आ रही है फ्रेंड्स। और इसके साथ साथ आरओसी को 62.96% पे मेंटेन करते आ रही है। तो बहुत ही कमाल का ये डाटा दिखा रहा है यहाँ पे। और कंपनी 44.46 का हेल्दी इंटरेस्ट कवरेज रेशियो मेंटेन की हुई है फ्रेंड्स। रही बात इस कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट की फ्रेंड्स, तो यहाँ दिसंबर 2020 में इसने प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 116.94 करोड़ का जनरेट किया था फ्रेंड्स। मार्च 2021 में 214.48 करोड़ हो गया है। जून 2021 में ये 140.23 करोड़ का जनरेट कर पाया था। और सितंबर 2021 आते आते ये 191.94 करोड़ का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जनरेट कर चुका था। फिर यहाँ दिसंबर 2021 में गिरावट देखने को मिली है फ्रेंड्स, अच्छा खासा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यहाँ पे 75.06 करोड़ का ही जनरेट किया है इसने। तो क्वार्टरली रिजल्ट में जो इसका परफॉर्मेंस थोड़ा सा गड़बड़ाया है ना फ्रेंड्स, इसकी वजह से आपको अभी इसका प्राइस 52 वीक लो के अप्रॉक्स में मिल रहा है। और देखना ये कि मार्च 2022 में इसका क्वार्टरली रिजल्ट कैसा होता है, उससे ये डिटरमाइन होगा कि इसका प्राइस कितना ऊपर भागने वाला है। तो ये जानना बहुत जरूरी है फ्रेंड्स कि इसका आने वाला क्वार्टरली रिजल्ट किस तरह का होने वाला है। रही बात इस कंपनी के प्रीवियस डाटा की, तो ये काफी कमाल का डाटा शो कर रहा है यहाँ पे। मार्च 2017 में देख सकते हैं यहाँ पे नेट प्रॉफिट मात्र 0.45 करोड़ का जनरेट किया था फ्रेंड्स। फिर मार्च 2018 में 1.45 करोड़ हुआ है। फिर मार्च 2019 में देखा जाए तो 3.63 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया था इसने। मार्च 2020 में भी 8.12 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया इसने। और मार्च 2021 में तो बहुत ही कमाल का इसने नेट प्रॉफिट जनरेट किया था फ्रेंड्स, 357.78 करोड़ का। इसकी वजह से इसका प्राइस भी काफी ज्यादा ऊपर भाग गया था। अब चलिए डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए इसका पैरामीटर्स के बारे में भी हम लोग जान लेते हैं फ्रेंड्स। नंबर ऑफ शेयर्स यहाँ पे 6.11 करोड़ है, पीई रेशियो 0.71 पे और पीबी रेशियो 0.51 पे, face value rupees ten, dividend yield ये काफी अच्छा दे रहा है फ्रेंड्स 4.15% का, बुक वैल्यू 141.75 रुपीस पे है फ्रेंड्स। कैश इसके पास अवेलेबल है 62.25 करोड़ का और डेप्ट इसके ऊपर 63.62 करोड़ का चढ़ा हुआ है अभी। अर्निंग पर शेयर देखा जाए तो 101.69 रुपीस का देता है फ्रेंड्स। और अभी कंपनी का सेल्स ग्रोथ देखा जाए तो बहुत ही कमाल का चल रहा है फ्रेंड्स, 1062.20% का चल रहा है। जहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ भी कमाल का दिखाया जा रहा है 4306% 6.16% का। और बात करें इसके आरओई की तो 153.87% पे और आरओसी भी कमाल का है फ्रेंड्स 152.05%। तो जैसा कि मैंने आपको कहा था फ्रेंड्स, इतना कम प्राइस होने के बावजूद भी ये कमाल का डाटा शो कर रहा है अभी भी।
अब जरा इस कंपनी के प्राइस चार्ट का परफॉर्मेंस भी देख लेते हैं फ्रेंड्स। जैसा कि इस वीडियो के शुरुआत में ही मैंने कहा था फ्रेंड्स, अभी इसका प्राइस 52 वीक लो के अप्रॉक्स में पहुंच चुका है फ्रेंड्स, 72.35 रुपीस के अप्रॉक्स में चल रहा है इसका प्राइस अभी। और एक साल के दौरान देख सकते हैं फ्रेंड्स, लगातार इसमें अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिल रहा है। ऑलमोस्ट 55% के अप्रॉक्स में ये करेक्ट हो चुका है फ्रेंड्स। और इस दौरान इसने थ्री सिक्सटी एट रुपीज का हाई बनाया था फ्रेंड्स और 71.10 रुपीज का लो बनाया था। तो अभी इसका प्राइस लो के काफी नजदीक पहुंच चुका है। और बात करें इस कंपनी के ओवरऑल परफॉर्मेंस के फ्रेंड्स, तो काफी अच्छा खासा यहाँ पर रिटर्न देखने को मिल रहा है। ऑलमोस्ट 710% के अप्रॉक्स में इसने रिटर्न दिया है फ्रेंड्स, जहाँ पे 7.53 रुपीज का इसने अभी तक का लो दिया है फ्रेंड्स और 368.43 रुपीज का इसने जो हाई बनाया था, जो कि एक साल के अंदर में ही बनाया है इसने। और जैसे कि आप यहाँ से देख सकते हैं, इस कंपनी की शुरुआत 6 जून 2018 को हुई थी फ्रेंड्स। 8 रुपीज के अप्रॉक्स में इसका प्राइस हुआ करता था उस समय और काफी लंबे समय तक देखा जाए इसका प्राइस फ्रेंड्स तो 20 रुपीज के अंडर में ही मूव किया है। फिर 2020 में इसमें इंक्रीमेंट होना शुरू हो गया था इसके प्राइस में और अच्छा खासा ऑल टाइम हाई देखा जाए इसका तो 2021 में ये पहुंच चुका था। और अगर इस कंपनी का रैंक देखें अभी तो 1359 पे चल रहा है फ्रेंड्स। और इस स्टॉक की वॉलेटिलिटी काफी ज्यादा हाई रिस्क पे है फ्रेंड्स, 3.86 के मल्टीपल में चल रही है। अब चलिए इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न पे भी थोड़ा सा नजर डालते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे देख सकते हैं आप टोटल प्रमोटर्स होल्डिंग है 41.68% के अप्रॉक्स में। म्यूचुअल फंड हो गया, अदर डोमेस्टिक हो गया, कुछ भी नहीं है यहाँ पे 0% है। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग हो गया आपका 1.24% पे और काफी ज्यादा यहाँ पे रिटेल अदर पार्टीज का होल्डिंग देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स 57.08% पे, जहां पे आपका रिटेल इन्वेस्टर्स हो गया 12.21% और अदर पार्टीज हो गया आपका 44.87%। और बात करें इसके इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट की तो यहाँ पे intrinsic value current price is less than the intrinsic value बताया जा रहा है। आरओई वर्सेस एफडी से अच्छा रिटर्न जनरेट किया है इसने। डिविडेंड रिटर्न यहाँ पे कुछ खास नहीं बताया जा रहा है। यहाँ पे entry point good to consider बोल सकते हैं आप। और नो रेड फ्लैग जोन में भी आ रही है कंपनी फ्रेंड्स, ये भी प्लस पॉइंट है इसके लिए। अब सब कुछ इस कंपनी के बारे में हम लोग जान चुके हैं फ्रेंड्स। अब मेन इसमें ये है कि ये कंपनी एक्चुअली काम क्या करती है, तो ये कंपनी टेक्सटाइल सेक्टर से बिलोंग करती है फ्रेंड्स। इस कंपनी की शुरुआत फ्रेंड्स 11 अगस्त 2011 को रिचवे इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड के नाम से हुई थी और बाद में फिर देखा जाए तो जून 28 2017 को इसका नाम बदल के सुमाया लाइफस्टाइल लिमिटेड रख दिया गया था। ज्यादातर देखा जाए फ्रेंड्स तो कंपनी ये महिलाओं के लिए डिजाइनर वियर का मैन्युफैक्चरिंग करती है, जिसमें आप देख सकते हैं कुर्तीज आ गया, इथेनिक टॉप्स आ गया, सलवार सूट्स हो गया, इस प्रकार के वैरायटीज आपको मिल जाएंगे इसमें। शुरू शुरू में जब ये कंपनी स्टार्ट हुआ था फ्रेंड्स उस समय ये रियल एस्टेट के बिजनेस में था, लेकिन धीरे धीरे ये अपना डाइवर्ट कर दिया और कॉटन एंड टेक्सटाइल के बिजनेस में एंटर कर गया ये। फिर उसके बाद वुमेन अपैरल से रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट्स है फ्रेंड्स उनकी ये मैन्युफैक्चरिंग करना शुरू कर दिया था। और ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग के साथ साथ ट्रेडिंग भी करती है ड्रेस मटेरियल्स का, जैसे सूट्स हो गया, साड़ीज हो गया, कुर्तीज, अदर गुड्स हो गया जो कि कॉटन के द्वारा बनाए गए होंगे, या डेनिम हो गया, सिल्क हो गया, synthetic jute, velvet, woollen, leather, rexine, इन सभी के द्वारा जो बनाए जाते हैं प्रोडक्ट्स फ्रेंड्स उन सभी का ये ट्रेडिंग करना शुरू कर दिया था ये। तो देखा जाए फ्रेंड्स तो ये कंपनी अपने कस्टमर्स को रिटेल की सर्विसेज तो प्रोवाइड करता ही है, साथ साथ होलसेल की सर्विसेज भी प्रोवाइड कर रहा है। अगर इसके ब्रांड के नाम देखा जाए फ्रेंड्स तो इक्का हो गया, आइडा हो गया और टैग नाइन के नाम से ये बेचा जाता है। और इस कंपनी के 2018 में फ्रेंड्स Fastest growing women's wear brand के नाम से इसको अवार्ड दिया गया था। और देखा जाए फ्रेंड्स तो अभी इस कंपनी का नाम बदल के suumaya industries ltd रख दिया गया है। और देखा जाए फ्रेंड्स तो इस कंपनी ने अपने बिजनेसेस को काफी ज्यादा डाइवर्सिफाइड कर लिया इन कुछ सालों में। आप देख सकते हैं एग्रो प्रोडक्ट्स वैल्यू चेन ये क्रिएट कर चुका है, सप्लाई चेन इंटरप्राइज हो गया, लॉजिस्टिक हो गया, रिटेल हो गया, ब्रांडेड अपैरल्स में तो ये पहले से ही काम कर रहा था। तो काफी अच्छा खासा डाइवर्सिफिकेशन कर चुका है ये कंपनी अपने लिए।
सो फ्रेंड्स, काफी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी आपको बहुत ही कम रेट पे मिल रही है, तो इसके बारे में थोड़ा सोचिएगा, आप भी रिसर्च कर लीजिएगा फ्रेंड्स।
सो फ्रेंड्स, जाने से पहले लाइक शेयर एंड कमेंट के साथ फॉलो जरूर करें चैनल को।